अगर आपको कोई I miss you बोले तो क्या reply Dena chahiye, आइए मैं बताता हूँ और लास्ट में आपको एक फ़नी reply भी बताऊँगा, तो वीडियो को देखते रहिए। चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। पहला reply हो जाएगा I miss you too. इसका मतलब हो जाएगा मैं भी तुम्हें मिस या याद कर रहा हूँ। ये काफ़ी फेमस और पुराना reply है जो काफ़ी दिनों से चलता आ रहा है। और हम दूसरे reply की तरफ चलते हैं। दूसरा reply है thank you say that sweetest things. इसका मतलब हो जाएगा इतनी प्यारी या मधुर बात कहने के लिए शुक्रिया। और तीसरा reply हमारा हो जाएगा, तीसरे reply की तरफ चलते हैं, how nice of you to say that. इसका मतलब हो जाएगा यह कहते हुए आप कितने अच्छे लगते हो। ये काफ़ी प्यारा और फेमस भी है। चौथा reply हमारा हो जाएगा you mean the world to me. मतलब इसका मतलब हो जाएगा तुम मेरे लिए पूरी दुनिया हो। ये काफ़ी इम्प्रेसिव और इम्प्रेस करने वाली reply है। और पांचवा reply है I want to हग। इसका मतलब हो जाएगा मैं तुम्हें हग करना चाहता या चाहती हूँ। और हमारा छठा reply है जो कि काफ़ी वो भी माना जाना reply है जो अक्सर यूज करते हैं, I am also missing you. मैं भी तुम्हें मिस कर रहा हूँ। इसका मतलब हो जाएगा मैं भी तुम्हें मिस कर रहा हूँ, I am also missing you. हमारा सातवां reply है I miss me too, जो कि फ़नी reply है। इसका मतलब हो जाएगा मैं भी खुद को याद कर रहा था। अगर सामने वाला बोला है I miss you, उसका मतलब हो जाएगा मैं तुम्हें याद कर रहा हूँ। तो उसके बदले में आप ये दे सकते हैं कि I miss me too. इसका मतलब कि मैं भी खुद को ही याद कर रहा था। ये एक तरह का फ़नी reply है। इसी तरह advance english सीखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। Thanks for watching दोस्तों, वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।